नमस्कार। ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बढ़िया सी अरबी फ्राई। अब ये अरबी फ्राई है ना, ये मैंने ऐसी बनाई है जिसे आप व्रत में भी ले सकते हैं। ये इतनी बढ़िया लगती है ना, इतनी कुरकुरी, इतनी टेस्टी ना, आपको खाकर मज़ा ही आ जाएगा। उसके लिए मैंने 250 ग्राम अरबी ले ली थी, जिसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश करके कुकर में डालकर एक ग्लास पानी डालकर इसे तीन से चार सीटी आने तक पका लिया था। तो ये पकी हुई अरबी मैंने ले ली है, अच्छे से ये ठंडी हो गई है। तो इसके जो ऊपर का छिलका है मैं इस तरह से निकाल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अरबी, जब भी आप कोई भी अरबी की कोई भी सब्जी बनाएं या उसकी कोई भी रेसिपी बनाएं तो अरबी को आपको पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है। इस बात का हमेशा ध्यान रखें। और व्रत में ये इतनी बढ़िया लगती है ना खाने में, आप इसे ऐसे भी बना सकते हैं, ये ऐसे भी खाने में अच्छी लगती है, रोटी के साथ, चावल के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है। तो यहाँ पर ये जो अरबी है इसे हमें इस तरह से छील लेना है और इसका छिलका काफ़ी आसानी से निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये जो तीन चार मैंने ले ली थी, दो तीनों को अच्छे से मैंने इस तरह से छील लिया है। अब यहाँ पर दोनों हाथ के बीच में इसे थोड़ा सा दबा लेना है, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। इसी तरह से मैंने सारे कर लिए हैं। अब ये, ये जो इस तरह से मैं अरबी को दबा रही हूँ, आप सोच रहे होंगे कि मैंने इस तरह से क्यों किया है। ऐसे कहने से क्या, क्या होगा, जैसे हम इसे फ्राई करेंगे तो अंदर तक ये अच्छे से फ्राई होगी, एकदम क्रिस्पी यानी कि कुरकुरी बनेगी। तो यहाँ पर मैंने ये सारी अरबी को इस तरह से कर लिया है। तेल मैंने अच्छा गर्म करने पहले ही रख दिया था। एकदम अच्छे गर्म तेल में आपको ये अरबी को इस तरह से डालना है और इसे डालने के बाद अच्छे से चलाते जाना है। इसका अच्छा कलर आ जाए, एकदम कुरकुरी हो जाए, तब तक आपको इसे फ्राई कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे इस तरह से पलटती जा रही हूँ और इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है, जैसे कि मैंने आपको कहा। और ये जो मैंने आपको कहा ना कि हाथों से थोड़ा सा दबा लीजिएगा, तो ये ज़रूर कीजिएगा ताकि अंदर तक इसका ये जो कुरकुरी है ना, अंदर तक इसका स्वाद जाए, तो ये ज़रूर कीजिएगा। आप देख सकते हैं अरबी अच्छे से तल, हम अच्छे से इसे फ्राई कर रहे हैं। तो बस इस तरह से पलटते जाए, एकदम इसका कलर आ जाए, एकदम ही कुरकुरी हो जाए, तब तक आपको इसे फ्राई कर लेना है। और यहाँ पर आप देखिए कितनी ये बढ़िया कुरकुरी हो गई है। तो बस इसे हमें इस तरह से प्लेट में निकाल लेना है। तो यहाँ पर आप देखिए इसी तरह से मैंने ये सारी अरबी को निकाल लिया है। बनाने में ये काफ़ी सिंपल है, खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसे निकालने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक, व्रत में खाने वाला नमक मैंने डाल दिया है। इसी के साथ थोड़ा सा काली मिर्ची पाउडर।
तो ये व्रत स्पेशल है तो मैंने ज़्यादा मसाले वैसे भी नहीं खाते तो बस इस तरह से मैंने डाल दिए। अब ये सारी अरबी को मैं इस तरह से पलट लेना है। तो पलटने के बाद फिर से थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा काली मिर्ची पाउडर डाल दे, ताकि ये जो दोनों मसाले हैं, ये नमक और ये जो काली मिर्ची पाउडर है, दोनों तरफ़ अच्छे से कोट हो जाए और जब इसे खाएँ ना तो इसका स्वाद काफ़ी बढ़िया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों पर सभी अरबी पर अच्छे से ये कोट हो गए और लीजिए तैयार है ये व्रत में खाई जाने वाली बहुत ही टेस्टी ये अरबी फ्राई बहुत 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 बढ़िया लगती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएँ आपको कैसी लगी। अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.